Hello, welcome to all of you. मैं Chetan Singh आप सभी का edu arbor पर स्वागत करता हूं। कक्षा नौ में आप लोगों ने अपना पाठ्यक्रम जाना है और इकाई एक द्रव्य प्रकृति एवं व्यवहार के अंतर्गत अध्याय एक हमारे आसपास के पदार्थ, मैटर इन आवर सराउंडिंग्स के बारे में आपने कुछ अध्ययन किया है, जिसमें इन सब चीज़ों के बारे में आपने अध्ययन किया है। पदार्थ की अवस्थाएं यहाँ तक आप जान चुके हैं। अब आज हमें यहाँ से पढ़ना रहेगा कि तापमान की इकाई, कि तापमान की इकाई क्या है, यूनिट ऑफ टेम्परेचर। यहाँ से आइए हम देखते हैं, ये तो ये शुरू करते हैं तापमान की इकाई, यूनिट ऑफ टेम्परेचर। देखिए, तापमान का एक जो व्यवहारिक इकाई हम लोग प्रयोग करते हैं डिग्री सेंटीग्रेड। तापमान का जो व्यवहारिक इकाई हम लोग प्रयोग करते हैं क्या है वो, डिग्री सेंटीग्रेड। और जो एसआई यूनिट है, ये आपकी एसआई यूनिट है। एसआई यूनिट क्या कहलाता है, केल्विन। एसआई यूनिट केल्विन कहलाता है। इसे हम लोग के से प्रदर्शित करते हैं। और सामान्य व्यवहार में जो हम लोग प्रयोग करते हैं, जैसे आप देखते हैं मौसम विज्ञान जो है ये टीवी पर आपके आसपास के जगह का मुख्य जगहों का टेम्परेचर देता है, तो वो डिग्री सेल्सियस या डिग्री सेंटीग्रेड में देता है। डिग्री सेल्सियस या डिग्री सेंटीग्रेड ये एक ही चीज़ है, इसको डिग्री सी से प्रदर्शित किया जाता है, जबकि केल्विन को डिग्री में प्रदर्शित नहीं किया जाता है, इसे सिर्फ हम केल्विन कहते हैं। तो आइए देखते हैं इन दोनों में संबंध क्या होता है। केल्विन को हम के से लिखते हैं, डिग्री सेंटीग्रेड को हम डिग्री सी लिखते हैं। तो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड ये दो सौ तिहत्तर दशमलव एक छः केल्विन के बराबर होता है। ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड ये दो सौ तिहत्तर दशमलव एक छः केल्विन के बराबर होता है। ये जल का हिमांक होता है, जल का हिमांक आपका ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और जल का क्वथनांक ये हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड होता है। आप जानते हैं जल का क्वथनांक कितना है, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसका केल्विन में जो वैल्यू होता है वो तीन सौ तिहत्तर दशमलव एक छः ये केल्विन होता है। केल्विन का जो मान होता है ये सिर्फ धनात्मक होता है, इसका मान ऋणात्मक में संभव नहीं है। K always greater than और इक्वल्स टू बी ये ज़ीरो होता है। और जो ज़ीरो केल्विन होता है, इस ज़ीरो केल्विन को हम परम शून्य कहते हैं। ज़ीरो केल्विन को क्या कहते हैं, परम शून्य। ज़ीरो केल्विन का मतलब होता है माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव एक छः डिग्री सेंटीग्रेड। इतना ताप संभव ही नहीं है, सामान्य रूप से इतना ताप संभव ही नहीं है, माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव एक छः डिग्री सेंटीग्रेड। इसलिए ज़ीरो केल्विन ही हमारा एब्सोल्यूट टेम्परेचर हो जाता है, हमारा परम शून्य ताप हो जाता है।
तो इस तरह से हम केल्विन को डिग्री सेंटीग्रेड में या डिग्री सेंटीग्रेड को केल्विन में ये बदलने के लिए प्रयोग करते हैं। जैसे अगर हम लोग डिग्री सेंटीग्रेड है तो डिग्री सेंटीग्रेड के मान में हम अगर 273 जोड़ दें, हम सामान्य वे में 273 का ही प्रयोग करते हैं, दो सौ तिहत्तर दशमलव एक छः का प्रयोग नहीं करते हैं। बाय the way अगर दिया हुआ है तो हम दो सौ तिहत्तर दशमलव एक छः का ही लिखेंगे, लेकिन 273 हम सामान्य रूप से लिखते हैं। तो डिग्री सेंटीग्रेड में 273 जोड़ने पर ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है? केल्विन में कन्वर्ट हो जाता है। डिग्री सेंटीग्रेड में 273 जोड़ने पर यह केल्विन में बदल जाता है। और मान लीजिए हमको केल्विन दिया गया है तो केल्विन में से हम 273 घटा देंगे। केल्विन में से 273 घटाने पर हमको मान डिग्री सेंटीग्रेड में प्राप्त हो जाएगा। केल्विन में से 273 घटाएंगे तो डिग्री सेंटीग्रेड बनेगा और डिग्री सेंटीग्रेड में अगर हम 273 जोड़ेंगे तो वो केल्विन बनेगा। यहाँ आप देख सकते हैं केल्विन पैमाने का मान ये बराबर होता है डिग्री सेल्सियस पैमाने का मान और प्लस 273। अब इस पर आधारित कुछ हम प्रश्न करेंगे। ये प्रश्न आप नोट कर लीजिएगा और इसका उत्तर भी अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा। पहला आपका देखिए, पहला आपका प्रश्न है, केल्विन पैमाने पर तापमान दो सौ सॉरी, दो सौ सत्तर केल्विन है, सेल्सियस पैमाने पर ताप क्या होगा? हमको सेल्सियस में चाहिए तो हमें क्या करना है, ये 270 दिया गया है, 270 किसमें है? केल्विन में। तो 270 में से हम क्या करेंगे, 273 घटा देंगे। तो 273 जब घटाएंगे कितना आएगा, माइनस तीन। ये माइनस तीन डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, माइनस तीन डिग्री सेंटीग्रेड, ये इसका सेल्सियस में मान हो जाएगा। चलिए दूसरा देखते हैं, मेथिल एल्कोहल का क्वथनांक 67 डिग्री सेंटीग्रेड है, इसका केल्विन पैमाने पर तापमान कितना होगा? केल्विन में हमें कन्वर्ट करना है तो केल्विन में बदलने के लिए हम 273 जोड़ देते हैं, तो 67 डिग्री सेंटीग्रेड, इसे हम क्या लिख सकते हैं, 67 और प्लस 273, तो 273 इसमें हम जोड़ देते हैं, कितना हो जाएगा ये, तीन सौ सैंतीस, तीन सौ सैंतीस केल्विन हो जाएगा।
सड़सठ डिग्री सेंटीग्रेड में दो सौ तिहत्तर हम जोड़ेंगे नहीं, आपका एक मिनट, सड़सठ डिग्री सेंटीग्रेड है, सड़सठ डिग्री सेंटीग्रेड है और इसमें हम दो सौ तिहत्तर ये जोड़ देंगे। 67 तो दिया है तो 67 डिग्री सेंटीग्रेड, ये 67 और प्लस 273 इसमें हम ऐड कर देंगे। ये केल्विन में हमारा बदल जाएगा, सात तीन दस के ये शून्य हो गया, एक हो गया, छः एक सात, सात चौदह आपका चार हो गया और दो एक तीन, तो ये 340 केल्विन में बदल जाएगा। अगला देखते हैं, तीसरा है हमारा, निम्नलिखित को केल्विन पैमाने में लिखिए। तो zero degree centigrade, zero degree centigrade को आप सीधे जानते हैं, दो सौ तिहत्तर इसमें जुड़ेगा तो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड ज़ीरो में दो सौ तिहत्तर जोड़ेंगे तो दो सौ तिहत्तर केल्विन हो गया। ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड दो सौ तिहत्तर केल्विन हो गया। सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड, सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड को हम लिखेंगे केल्विन में सत्ताईस और प्लस दो सौ तिहत्तर, तो सत्ताईस में दो सौ तिहत्तर जोड़ देंगे, सात तीन दस हो गया, सात दो नौ एक दस हो गया, दो एक तीन हो गया, कितना हो गया हमारा तीन सौ केल्विन हो गया। ऐसे ही है हमारा माइनस सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड, तो माइनस सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड माइनस हमारा सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड है, इसमें दो सौ तिहत्तर हम जोड़ देंगे, दो सौ तिहत्तर जोड़ देंगे, मतलब ये दोनों विपरीत चिन्ह होने के कारण घट जाएगा। तेरह में से आपका सात निकल गया, छः हो गया, और ये छः में से दो निकल गया, चार हो गया, और ये हमारा दो हो गया, तो कितना हो गया दो सौ छियालीस केल्विन हो गया। फिर इसी में अगला है हमारा माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड, तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड इसको हम कैसे कन्वर्ट करेंगे, माइनस दो सौ तिहत्तर और फिर प्लस दो सौ तिहत्तर, कितना हो गया हमारा ये ज़ीरो, ये ज़ीरो केल्विन होगा। तो इस तरह से हम इसके पूरे प्रश्नों का जवाब इस तरह से नोट करेंगे और ऐसे लगा भी लेंगे। बहुत सरल है इसको बदलना। ऐसे चौथा देखते हैं, निम्नलिखित को सेल्सियस पैमाने पर लिखिए। तो अब की बार हमको सेल्सियस में बदलना है, केल्विन में सब दिया गया है, तो दो सौ तिहत्तर हम घटा देंगे। जो दो सौ तिहत्तर घटाएंगे, जैसे ज़ीरो केल्विन दिया गया है तो ज़ीरो केल्विन का मतलब हो गया ज़ीरो माइनस दो सौ तिहत्तर, कितना हो गया हमारा माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड। ज़ीरो केल्विन का मतलब कितना हो गया माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड। फिर हमारा दिया गया है 250 केल्विन, देखिए 250 केल्विन, तो 250 केल्विन का मतलब हुआ 250 और फिर माइनस दो सौ तिहत्तर, इसमें दो सौ तिहत्तर घटा दीजिए, माइनस वाला ज़्यादा है, माइनस चिन्ह आ गया, और ये हो गया हमारा तीन और सात में से पाँच निकल गया दो, तो ते, माइनस तेईस डिग्री सेंटीग्रेड कितना हो गया, माइनस तेईस डिग्री सेंटीग्रेड। फिर अगला दिया गया है हमारा, ये देखिए दो सौ तिहत्तर केल्विन, दो सौ तिहत्तर केल्विन। बस ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि किसको बदलने में जोड़ना है और किसको बदलने में घटाना है। तो केल्विन से सेंटीग्रेड में आपको केल्विन कभी ऋणात्मक आएगा नहीं, ये ध्यान रखिएगा बस। तो दो सौ तिहत्तर हो गया और माइनस आपका दो सौ तिहत्तर हो गया, तुरंत ये कन्वर्ट हो गया किसमें, ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड, ये ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड हो गया। तो अगला हमारा क्या है, तीन सौ केल्विन, तीन सौ केल्विन को देखते हैं। ये हो गया हमारा तीन सौ केल्विन और तीन सौ केल्विन का मतलब हो गया तीन सौ और माइनस दो सौ तिहत्तर। दस में से तीन निकाल दीजिए सात, नौ में से सात निकाल दीजिए ये दो, तो ये सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा। तीन सौ केल्विन का मतलब सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड। फिर अगला देखते हैं, ये पचवा है हमारा एक सौ तिहत्तर केल्विन, तो एक सौ तिहत्तर केल्विन इसे हम लिख सकते हैं क्या, एक सौ तिहत्तर और माइनस दो सौ तिहत्तर, कितना हो गया, माइनस सौ डिग्री सेंटीग्रेड, तो ये माइनस सौ डिग्री सेंटीग्रेड हो गया। फिर पांचवा देखते हैं, निम्नलिखित तापमानों को केल्विन इकाई में बदलिए। फिर डिग्री सेंटीग्रेड से केल्विन में बदलना है, इसका अभ्यास आप लोग बढ़िया से कर लीजिएगा। 25 डिग्री सेंटीग्रेड है, इसे हमें केल्विन में बदलना है, तो 25 में कितना जोड़ देंगे, दो सौ तिहत्तर। 25 में आप दो सौ तिहत्तर जोड़ दीजिए, पाँच तीन आठ हो गया, सात दो नौ हो गया और ये दो हो गया, दो सौ अट्ठानवे क्या केल्विन, केल्विन लिखना जरूरी है। फिर तीन सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड, तीन सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड, तीन सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड को क्या लिखेंगे, तीन सौ तिहत्तर और फिर प्लस इसमें कितना जुड़ गया, दो सौ तिहत्तर इसमें और जुड़ गया, क्या हो गया, तीन तीन छः, सात सात चौदह, चार एक हो गया, तीन दो पाँच और एक छः, छः सौ छियालीस, छः सौ छियालीस क्या हो गया ये? केल्विन। तो इस तरह से आप केल्विन से सेंटीग्रेड में और सेंटीग्रेड से केल्विन में आसानी के साथ बदल सकते हैं। आइए अगले पेज पे चलते हैं। ये है आपका क्या पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकते हैं। Can matter change its state, क्या पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकते हैं। अब पदार्थ की मुख्य रूप से तीन अवस्थाएँ हम लोग जानते हैं। कौन-कौन सी अवस्थाएँ? मुख्य रूप से तीन, वैसे पांच अवस्थाएँ आपको बताई गई हैं, पांचों अवस्थाओं को डिटेल किया गया है। एक होता है ठोस, एक है आपका द्रव और एक है गैस। इन लोगों, इनमें परिवर्तन होता है। आइए हम एक ऐसे छोटा सा उदाहरण लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपने बर्फ़ लिया है, आइस है ना, बर्फ़ लिया है। अब बर्फ़ को आप गर्म करिए, जब आप गर्म करेंगे, इसको हीट करिए, गर्म करिए, तो किसमें बदल जाएगा? ये पानी में बदल जाएगा। बर्फ़ को गर्म करने पर ये पानी बदल जाएगा। बर्फ़ किस स्टेट में है? ठोस। देखिए बर्फ़ जो है ये ठोस में है, और पानी किस स्टेट में है? पानी द्रव में है। तो ठोस को गर्म करने पर द्रव में बदल जाता है ये, है ना। परिवर्तन ये होता है ना कि ठोस जो है जब हम गर्म करते हैं तो ये द्रव में बदल जाएगा। ठोस का द्रव में बदलना ये क्या कहलाता है? गलन। जब ठोस पदार्थ को हम गर्म करते हैं तो गर्म करने पर यह द्रव अवस्था में बदल जाता है, यह क्या कहलाता है? गलन। अच्छा, थोड़ा सा यहाँ और हम लोग पूरा डिटेल चर्चा कर दे रहे हैं, जो जो आगे आएगा तो, तो और हम लोग चर्चा करते रहेंगे। क्या है, जब हम किसी ठोस पदार्थ का, जैसे बर्फ़ है, इसका ताप बढ़ाते हैं, हालांकि बर्फ़ इसके लिए सटीक उदाहरण नहीं होगा, लेकिन उसमें क्या परिवर्तन होना चाहिए, क्या थोड़ा सा वेरिएशन होता है, ये भी आप जानेंगे धीरे धीरे। लेकिन ऐसे भी जानिए कि जब हम ठोस को गर्म करते हैं तो ठोस के अणुओं के बीच दूरी बढ़ती है, ठोस के अणुओं के बीच दूरी बढ़ती है, मतलब अंतराणुक आकर्षण बल घटता है। अंतराणुक आकर्षण बल घटने के कारण वह पदार्थ गलना प्रारंभ कर देता है और द्रव अवस्था में बदल जाता है, जिसे हम पदार्थ का गलन कहते हैं। ठोस का द्रव अवस्था में बदलना ये गलन कहलाता है। और इसी का उल्टा भी देख लेते हैं। द्रव को जब हम ठंडा करते हैं, इसी पानी को जब हम ठंडा करते हैं तो ये किसमें बदल जाता है? बर्फ़ में बदल जाता है। तो ये जमने के कारण होता है, ये जमता है, फ्रीजिंग कहलाता है। इसको हम हिमायन भी कहते हैं या हिमन भी कहते हैं।
फिर आगे देखते हैं, द्रव से गैस में बदलना। आप देखते हैं कि जैसे कपड़ा सुखाते हैं या कोई भी पानी बाहर रख देते हैं तो वो द्रव जो है ये गैस में बदल जाता है। द्रव का गैस में बदलना कहलाता है वाष्पीकरण। जैसे आपका जल है और जल को जब हम गर्म करते हैं, सामान्य ताप पर भी ये गर्म होकर के किसमें बदल जाता है? वाष्प में बदल जाता है। तो जल का जलवाष्प में बदलना ये वाष्पीकरण कहलाता है। और वाष्प का फिर ठंडा होकर के जल में बदलना, आप देखिए गैसीय अवस्था से ये द्रव अवस्था में बदल रहा है, तो गैसीय अवस्था से ये द्रव अवस्था में बदलता है, ये क्या कहलाता है? संघनन कहलाता है, कंडेंसेशन कहलाता है। एक और प्रक्रिया होती है जब गैस से सीधे ठोस में या ठोस से सीधे गैस में परिवर्तन होता है। जब कोई भी पदार्थ सीधे ठोस अवस्था से गैस अवस्था में बदलता है तो इसे हम ऊर्ध्वपातन कहते हैं। और जब वो ठोस अवस्था से सीधे गैस अवस्था में बदलता है बिना द्रव अवस्था में बदले, तो जैसे हम उसको गर्म किए सीधे वो गैस अवस्था में बदल गया, लेकिन जब वो हम उसको ठंडा करते हैं तो वो फिर द्रव अवस्था में ना बदल करके सीधे ठोस अवस्था में बदल जाता है, तो ये ऊर्ध्वपातन प्रक्रिया कहलाती है। अब देखिए ये एक सामान्य सी प्रक्रिया हमने बताई कि किस तरह से अवस्था में परिवर्तन होता है। अब इन पे भी हम डिटेल चर्चा करते हैं। पदार्थ की हमारी तीन अवस्थाएँ हैं, ठोस, द्रव और गैस। जब हम ताप बढ़ाते हैं, आप देखिए कि यहाँ ताप बढ़ते हुए दिखाया गया है, जब हम ताप बढ़ाएंगे तो पदार्थ ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में बदलेगा, द्रव अवस्था से फिर गैस अवस्था में बदलेगा। मतलब एक ठोस ये गलता है और फिर द्रव से ये गैस अवस्था में बदल जाता है। और जब हम ताप घटाते हैं तो सामान्य प्रक्रिया के तहत गैसीय अवस्था से पदार्थ द्रव अवस्था में परिवर्तित होता है, और और भी जब टेम्परेचर हम कर, कम करते हैं तो पदार्थ द्रव अवस्था से ठोस अवस्था में बदल जाता है। अब हम एक एक पर चर्चा करते हैं, जैसे गलन, गलन तथा गलनांक, melting and melting point. Melting and melting point क्या होता है देखते हैं। पहला पॉइंट, ठोस का द्रव में बदलने की क्रिया को गलन कहते हैं। बहुत सरल से शब्दों में ये व्याख्या कर दी गई आपकी। यहाँ हम लोगों ने पूरा अभी डिटेल स्ट्रक्चर से यहाँ से पढ़ा है, तो अब इसी को अलग-अलग करके फिर से बताया जा रहा है। क्या है, ठोस का द्रव में बदलने की क्रिया, ठोस पदार्थ है उसको हम गर्म करेंगे तो गर्म करने पर वो द्रव अवस्था में बदलता है। इस प्रक्रिया को, इस क्रिया को हम क्या कहते हैं? गलन कहते हैं। और जिस ताप पर, जिस निश्चित ताप पर कोई भी ठोस यह पूर्ण रूप से द्रव में बदलता है और उस समय जो वायुदाब होना चाहिए वो एक वायुमंडलीय दाब होना चाहिए। एक वायुमंडल, एक वायुमंडलीय दाब पर वह निश्चित ताप जिस पर कोई भी ठोस ये द्रव में बदलता है वो क्या कहलाता है? वह निश्चित ताप उस ठोस का गलनांक कहलाता है। वह निश्चित ताप उस ठोस का गलनांक कहलाता है। अब कोई भी अशुद्धि अगर हम मिला देते हैं, उस पदार्थ में कोई भी अशुद्धि मिला देते हैं तो ठोस के गलनांक कम हो जाते हैं। बहुत महत्वपूर्ण लाइन होगी, अशुद्धि मिली होने पर ठोस का गलनांक कम हो जाता है। फिर अगला पॉइंट देखते हैं, ये सब महत्वपूर्ण लाइनें होंगी, आपको ध्यान से इसको सुनना, नोट्स बनाना होगा और इसको याद रखना होगा। जिन ठोस का आयतन पिघलने पर बढ़ता है, लगभग सभी ठोस भाई ठोस अवस्था में हैं तो उनका आयतन कम होगा और जब ताप बढ़ेगा तो वो द्रव अवस्था में बदल जाएंगे और द्रव अवस्था में उनका ताप क्या हो जाएगा, ये ज़्यादा हो, द्रव अवस्था में उनका आयतन क्या हो जाएगा, वो ज़्यादा हो जाएगा। तो जिन ठोसों का आयतन पिघलने पर बढ़ता है, दाब बढ़ने पर उनका गलनांक बढ़ जाता है। क्या है, जब आयतन बढ़ जाता है, आयतन आपका ठोस का आयतन कम है और ताप आपने बढ़ाया, आयतन आपका ज़्यादा हो गया, तो गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है, गलनांक भी आपका इंक्रीज हो जाता है, गलनांक आपका बढ़ जाता है। कैसे? पिघलने में दाब बढ़ाने पर उसका गलनांक बढ़ जाता है। जब प्रेशर आप इंक्रीज करोगे तो उसका गलनांक भी बढ़ जाएगा। और इसी का ठीक विपरीत देखिए, जिन ठोसों का आयतन पिघलने पर घटता है, जैसे बर्फ, बर्फ जब पिघलता है, पानी बन, बल, बनता है तो इसका आयतन घटता है, तो बर्फ इसका सिर्फ उदाहरण होगा, होगा। तो ऐसे पदार्थ का दाब बढ़ाने पर उसका गलनांक कम हो जाएगा। प्रेशर तो हम बढ़ाएंगे, दाब तो हम बढ़ाएंगे, लेकिन गलनांक क्या हो जाएगा, घट जाता है, गलनांक हमारा कम हो जाता है।
ठोस का गलनांक बिंदु उसके कणों के बीच आकर्षण बल की माप है। ठोस का गलनांक बिंदु उसके कणों के बीच आकर्षण बल का माप है। जिसका गलनांक जितना ही ज़्यादा होगा, जिसका गलनांक जितना ही ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा उनके ठोस कणों के बीच आकर्षण बल होगा, क्योंकि आकर्षण बल के कारण ही वो बंधे रहते हैं। अब जैसे बर्फ़ का जो गलनांक है वो कितना है, ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड। तो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड बर्फ़ का गलनांक है, इसका मतलब बर्फ़ के अणु ये कम दृढ़ता के साथ बंधे हुए हैं। ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर ही वो गलना शुरू कर देंगे। ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड उनका गलनांक है, या कह सकते हैं कि ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर वे जमते भी हैं, आगे अभी हम आपको बता रहे हैं। और लोहे का जो गलनांक है वो 1535 डिग्री, 1535 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो 1535 डिग्री सेंटीग्रेड होने का मतलब लोहे के जो अणु हैं ये बहुत ही दृढ़ता के साथ बंधे होते हैं, बहुत ही दृढ़ता के साथ जुड़े होते हैं। तो इसीलिए ये कहा जा रहा है कि ठोस का गलनांक बिंदु उसके कणों के बीच आकर्षण बल की माप है। बर्फ का गलनांक जीरो डिग्री सेंटीग्रेड मतलब दो सौ तिहत्तर केल्विन तथा लोहे का गलनांक 1535 डिग्री सेंटीग्रेड मतलब 1808 केल्विन होता है। अब अगले पेज पे चलते हैं, अगला देखते हैं हम लोग। ये है हिमायन तथा हिमांक। फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है? फ्रीजिंग पॉइंट हम लोग जाने, फ्रीज का मतलब होता है जमना। तो जब कोई भी ठोस ये सॉरी कोई भी द्रव जब ये ठोस अवस्था में बदलता है तो इस प्रक्रिया को हम कहते हैं हिमन या ठोस का जमना। आप देखिए पहला पॉइंट हम इसका देखते हैं, द्रव का ठोस में बदलने की क्रिया को द्रव का हिमन कहते हैं या हिमायन कहते हैं। द्रव का ठोस में बदलने की क्रिया को द्रव का हिमायन कहते हैं। दूसरा पॉइंट है, जिस निश्चित ताप पर कोई भी द्रव यह जमता है, जिस निश्चित ताप पर कोई भी द्रव ये जमता है, यह उसका हिमांक बिंदु कहलाता है। इससे पहले भी हम लोगों ने जान चुक जान लिया है, जिस तरह से गलन था उसी तरह से हिमायन भी है। अशुद्धियों की उपस्थिति में द्रव का हिमांक कम हो जाता है। जब हम अशुद्धियां मिलाते हैं तो द्रव का हिमांक क्या हो जाता है, कम हो जाता है। हिमांक जो है ये गलन का उल्टा है। गलन का मतलब हुआ कि द्रव में बदलना, जैसे कोई ठोस है, इस ठोस का ये द्रव में बदल जाना, ठोस का द्रव में बदलना, ये क्या कहलाता है, गलन कहलाता है। और गलन का ही क्या है उल्टा? हिमायन है या हिमांक है। तो गलनांक का उल्टा हिमांक, द्रव का ठोस में बदलना, और जिस निश्चित ताप पर कोई भी द्रव ये ठोस में बदलता है यही उसका हिमांक कहलाता है। तो हिमांक बिंदु और जो गलनांक बिंदु होगा वो समान होगा। क्योंकि गलनांक और हिमांक ये एक दूसरे के उल्टा हैं, हिमांक गलनांक का उल्टा है। किसी द्रव का हिमांक बिंदु तथा इसके किसी द्रव का हिमांक बिंदु तथा इसके ठोस का गलनांक ये क्या होता है? समान होगा। ये दोनों एक दूसरे के विपरीत हैं तो समान होगा। मतलब जिस बिंदु पर कोई भी द्रव ठोस में बदलेगा उसी बिंदु पर, उसी ताप पर कोई भी ठोस ये द्रव में बदलेगा। जैसे जल का हिमांक कितना है? ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड। तो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर बर्फ़ पानी में भी बदलेगा और ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी बर्फ़ में भी बदलेगा। अब ये ऐसा ही क्यों होता है, उसमें कितनी ऊष्मा की और आवश्यकता होती है, वो कौन सी एनर्जी कहलाएगी, वो अभी हम आगे चर्चा करते हैं। तब तक ये देखते हैं कि क्वथन और क्वथनांक क्या होता है। तो क्वथन और क्वथनांक जानने से पहले अभी हम आगे पढ़ाएंगे, लेकिन यहाँ ये भी जान लेना ज़रूरी है कि वाष्पीकरण क्या होता है, वेपोराइजेशन क्या होता है। अगर द्रव है, अगर कोई भी द्रव है तो उसके सतह से, जो खुला हुआ सतह है, हर संभव ताप पर द्रव ये गैस में बदलता रहता है। किसमें बदलता रहता है? ये गैस में, हर संभव ताप पर ये गैस में बदलता रहता है। ये वाष्पीकरण कहलाता है। तो वाष्पीकरण केवल बर्तन में रखे द्रव के सतह या तल पर, सतही तल पर, जो खुला हुआ तल है, इस पर संभव होता है। लेकिन क्वथन जो है ये पूरे द्रव की प्रक्रिया है। तो क्वथन हम जानना चाह रहे हैं। द्रव के उबलने की क्रिया को द्रव का क्वथन कहते हैं। आप देखते हैं कि जब द्रव उबलता है तो पूरे द्रव में बुलबुले उठने लगते हैं और उस समय जो द्रव का, द्रव से निकलने वाले भाप का वायुमंडलीय दाब होगा वो एक वायुमंडलीय दाब होता है। तो एक वायुमंडलीय दाब पर जब कोई भी द्रव ये उबलने लगता है तो वो स्थिति जो होती है ये द्रव का क्या कहलाता है? क्वथन कहलाता है। और जिस निश्चित ताप पर द्रव उबलना प्रारंभ करता है ये उसका क्या कहलाता है? क्वथनांक कहलाता है। जिस निश्चित ताप पर कोई भी द्रव उबलना प्रारंभ कर देता है उस द्रव का वो क्वथनांक कहलाता है।
किसी द्रव का क्वथनांक वह निश्चित बिंदु है, ये इसकी स्टैंडर्ड परिभाषा होगी। किसी द्रव का क्वथनांक वह निश्चित ताप है या वह ताप का वह निश्चित बिंदु है जिस पर उस द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है। हमने अभी आपको परिभाषा में बताई कि एक वायुमंडलीय दाब पर ही, मतलब जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है उसी एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर किसी निश्चित ताप का वह मान जिस पर पूरा भी द्रव ये उबलने लगता है, ये क्या कहलाता है? उस वह निश्चित ताप उस द्रव का क्वथनांक कहलाता है। जल का जो क्वथनांक है यह एक वायुमंडलीय दाब पर कितना है? 100 डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब 373 केल्विन है। और आपके अल्कोहल का कितना है? अल्कोहल का है आपका चौंसठ डिग्री सेंटीग्रेड। तो चौंसठ डिग्री सेंटीग्रेड ये मेथिल अल्कोहल का है और जल का कितना है? 100 डिग्री सेंटीग्रेड। आइए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। ये देखते हैं कि द्रवण या संघनन क्या होता है, कंडेंसेशन। कंडेंसेशन का मतलब ये होता है कि जो वाष्प है, वाष्प का द्रव में बदलना, वाष्प का द्रव में बदलना, वाष्प का द्रव में बदलना ये कहलाता है कंडेंसेशन। देखिए, गैस को ठंडा करके द्रव में बदलने की क्रिया को द्रवण या संघनन कहते हैं। गैस को ठंडा करके द्रव में बदलने की क्रिया को द्रवण या संघनन कहते हैं। अब जो हम लोगों ने अभी छोड़ा था कि ऊष्मा वो कहाँ चली जाती है, इस पर हम लोग चर्चा करते हैं। यही है आपकी गुप्त ऊष्मा और लेटेंट हीट। अभी हम लोगों ने पढ़ा कि जैसे पानी है तो पानी द्रव अवस्था में है, पानी का ताप कितना है? ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड। अब पानी को हम और ठंडा करते हैं, जब इसमें इसको हम और ठंडा करते हैं तो ये किसमें परिवर्तित हो जाता है? ये आइस में परिवर्तित हो जाता है, बर्फ़ में बदल जाता है। तो बर्फ़ का ताप कितना होगा? जिस समय ये बदल रहा होगा उस समय बर्फ़ का ताप भी ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड ही होगा। तो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड का ये जल भी है और ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड का ये बर्फ़ है। तो इसको ठंडा करने में जो हमने इससे ऊष्मा निकाला वो कहाँ चला गया? इसको और ठंडा करने की क्या आवश्यकता हुई, जबकि ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड इसका भी ताप, ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड इसका भी ताप। तो ताप तो कांस्टेंट है, लेकिन जो ऊष्मा व्यय हुई या जो ऊष्मा हमने इसको ठंडा करने में व्यय किया, वही इस बर्फ़ की गुप्त ऊष्मा कहलाती है। चाहे हमको बर्फ़ से द्रव में पिघलना, पिघलाना हो, तब भी जब ये पिघलेगा तब भी उसका ताप जीरो डिग्री सेंटीग्रेड होगा। जीरो डिग्री सेंटीग्रेड का बर्फ़ ये ऊष्मा एब्जॉर्ब करेगा और एब्जॉर्ब करने के बाद ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के जल में बदल जाएगा, तो उस समय जल का ताप भी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड होगा। तो जो हमने ऊष्मा बर्फ़ को पिघलाने के लिए दिया वो ताप ना बढ़ा करके क्या करता है, अवस्था परिवर्तित करता है। ताप ना बढ़ा करके क्या करता है, अवस्था परिवर्तित करता है। तो इसलिए हम कहेंगे अवस्था परिवर्तन में ली गई या दी गई ऊष्मा क्या कहलाती है, गुप्त ऊष्मा कहलाती है। बहुत सरल सा परिभाषा, अवस्था परिवर्तन में ली गई या दी गई ऊष्मा ये गुप्त ऊष्मा कहलाती है। इस दौरान पदार्थ का ताप स्थिर रहता है, ये हमने अभी चर्चा किया। गुप्त ऊष्मा जो है ये दो प्रकार की होती है। गुप्त ऊष्मा दो प्रकार की होती है, एक गलन की गुप्त ऊष्मा और एक वाष्पन की गुप्त ऊष्मा। क्या है गलन की गुप्त ऊष्मा? उस समय जो दाब होना चाहिए वो एक वायुमंडलीय दाब होना चाहिए। तो गलन की गुप्त ऊष्मा देखते हैं, एक वायुमंडलीय दाब पर एक किलोग्राम ठोस को उसके गलनांक द्रव में बदलने के लिए जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है उसे ठोस को गलन, उसे उस ठोस के गलन की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। मतलब एक वायुमंडलीय दाब पर एक किलोग्राम ठोस को पूर्ण रूप से द्रव में बदलने के लिए जितने ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता होती है ये उस ठोस के गलन की गुप्त ऊष्मा कहलाती है। बर्फ के गलन की जो गुप्त ऊष्मा होती है ये तीन दशमलव तीन चार गुणे दस पर घात पाँच जूल प्रति किलोग्राम। गलन गुप्त ऊष्मा का मात्रक कितना है, जूल प्रति किलोग्राम। आगे हम आपको बताएंगे, इसको लेटेंट हीट को एल से लिखते हैं और Q बराबर हम लिखते हैं एम एल, और L जो है यही हमारा लेटेंट हीट है, ये Q by M के बराबर हो गया। और Q को अगर हम जूल से व्यक्त करते हैं जूल हो गया और M का मात्रक किलोग्राम हो गया। तो इस तरह से लेटेंट हीट का जो मात्रक होगा वो हो गया जूल पर किलोग्राम। तो इसीलिए यहाँ मात्रक इसका जूल प्रति किलोग्राम लिखा हुआ है। वाष्पन की गुप्त ऊष्मा, latent heat of vaporation. Latent heat of vaporation क्या है? एक वायुमंडलीय दाब पर एक किलोग्राम द्रव को उसके क्वथनांक पर वाष्प में बदलने के लिए जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे द्रव के वाष्पन की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। ये द्रव के वाष्पन की गुप्त ऊष्मा होगी। एक वायुमंडलीय दाब पर एक किलोग्राम द्रव को उसके क्वथनांक पर वाष्प में बदलने के लिए जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे द्रव के वाष्पन की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। जल के वाष्पन की गुप्त ऊष्मा ये बाईस दशमलव पाँच गुणे दस पर घात पाँच जूल प्रति किलोग्राम है। तो आइए अगला देखते हैं, अगले पेज पे चलते हैं। फिर हम ये देखते हैं ऊर्ध्वपातन क्या है, सब्लिमेशन क्या है। शुरू शुरू में हम लोगों ने एक हल्की सी चर्चा की है कि कुछ ठोस ऐसे होते हैं जो बिना द्रव में बदले सीधे गैस अवस्था में बदल जाते हैं। इस प्रक्रिया को हम ऊर्ध्वपातन कहते हैं। ऊर्ध्वपातन का उदाहरण जैसे है आपका कपूर, नौसादर, ठोस आयोडीन, नेप्थलीन, एंथ्रासीन। अब आप देखिए इसका कुछ ऐसे उदाहरण आप जानते होंगे, जैसे कपूर आप लोग देखते हैं, कपूर को जो है खुला नहीं छोड़ के रखते हैं कपूर को, हमेशा इसको उसके लौंग के साथ जो है पुड़िया में बना करके तब रखते हैं, लौंग के साथ इसको बंद कर देते हैं। नौसादर इसे भी खुला नहीं छोड़ते हैं। आयोडीन शायद आपने भी नहीं देखे होंगे, ये नेप्थलीन ज़रूर देखे होंगे। आप देखते होंगे ना कि आपके घरों में जो ऊनी या इस तरह के कोई रेशमी कपड़े होते हैं, उन कपड़ों में एक सफ़ेद सफ़ेद गोली रखी जाती है। जब उसको पहनने का समय नहीं रहता है उसको रख दिया जाता है कि कपड़ों को सुरक्षा के लिए एक सफ़ेद रंग की गोली रखी जाती है और उससे एक अजीब सा गंध भी आता है, तो उससे कीड़े नहीं लगते हैं। तो ये जो गोली होती है ये नेप्थलीन की गोली होती है, तो वो ठोस अवस्था में है, लेकिन जब कभी आप खोलते हैं तो उसकी ज़्यादा सी चीज़ वो गल चुकी होती है, तो उसका कहीं द्रव रूप में आप परिवर्तन नहीं देखेंगे, वो सीधे वेपर में बदल जाता है, सीधे गैस अवस्था में बदल जाता है। तो इसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, ऊर्ध्वपातन कहते हैं। ठोस को गर्म करने पर सीधे वाष्प में बदलना, ये क्या कहलाता है, ऊर्ध्वपातन कहता है, सब्लिमेशन कहला, कहलाता है, बिना द्रव में बदले। और जैसे हम ठंडा करेंगे तो ठंडा करने पर ये सीधे ठोस में बदल जाता है। गैसों का द्रवीकरण, लिक्विफिकेशन ऑफ गैसेस, गैसों का द्रवीकरण कैसे होता है?
जो हमारे गैस हैं, जैसे वायुमंडलीय जो गैस हैं, इनको द्रव में बदलना ये बहुत आसान नहीं है। गैस को हम आसानी के साथ द्रव में बदल नहीं सकते हैं, लेकिन हम वाष्प को बहुत आसानी के साथ बदल लेते हैं। जैसे आप पानी गर्म कर रहे हैं तो भाप निकल रहा है, भाप को आप सिर्फ एक तश्तरी लगा दीजिए, भाप जहाँ से निकल रहा है तो आप देखेंगे कि उस पर नन्ही नन्ही बूंदें जमा हो गई तश्तरी पर। तो आपने तश्तरी लगाया तो सिर्फ आपने दाब परिवर्तन किया, दाब परिवर्तन से ही हम सिर्फ वाष्प को किसमें बदल सकते हैं, द्रव में बदल सकते हैं। लेकिन गैस को हम सिर्फ वाष्प की तरह नहीं बदल सकते हैं, सिर्फ दाब परिवर्तन से नहीं बदल सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना होता है, सबसे पहले गैस को एक निश्चित ताप तक ठंडा करना होता है और ये बहुत ज़्यादा बिलो टेम्परेचर होना चाहिए, माइनस एक सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड से माइनस दो सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक ठंडा करना पड़ेगा। इतना ठंडा करने के बाद बहुत अधिक दाब लगाकर द्रवित किया जा सकता है। तो गैसों को किसी निश्चित ताप तक ठंडा करके बहुत अधिक दाब लगा करके द्रवित किया जा सकता है। कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को हम ठोस रूप में प्राप्त करते हैं। अगर एक जार में कार्बन डाइऑक्साइड गैस भरी हो, उसका टोटी खोल दें तो बहुत तेज़ी के साथ उसमें से गैस निकलेगा और इतना उसका टेम्परेचर तुरंत ही गिर जाएगा कि वो तुरंत ठोस रूप में, अगर रुमाल एक लगा दें तो उस पर बर्फ़ जैसा जम जाता है। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को हम शुष्क बर्फ़ कहते हैं। शुष्क बर्फ़ इसलिए कहते हैं क्योंकि अगर किसी बर्तन में उसको रखा जाए तो वो बर्तन की दीवार को ड्राई रखता है, शुष्क रखता है, उसको वो वेट नहीं करता है, उसको वो भिगोता नहीं है। इसीलिए ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को, कार्बन डाइऑक्साइड के ठोस रूप को हम कहते हैं शुष्क बर्फ, ड्राई आइस कहते हैं। वाष्पीकरण क्या होता है, वेपोरेशन क्या होता है। क्वथनांक आप जान चुके हैं कि एक निश्चित ताप पर होता है, किसी निश्चित ताप पर ही क्वथनांक होता है। क्वथनांक से कम किसी भी ताप से अगर कोई भी द्रव का सतह है उससे द्रव वाष्प में बदल रहा है तो इस प्रक्रिया को हम वाष्पीकरण कहते हैं। क्वथनांक से कम टेम्परेचर होना, जैसे 100 डिग्री सेंटीग्रेड है तो ये हर संभव ताप पर हो सकता है। टेम्परेचर इतना होना चाहिए कि उसके सतह से जो द्रव के अणु हैं वो ऊर्जा ग्रहण करें और ऊर्जा ग्रहण करेंगे उतनी उनकी काइनेटिक एनर्जी हो जाए कि वो द्रव की सतह को छोड़ करके और पलायन कर जाए, मतलब गैस में बदल जाए। तो इस तरह से जब वो द्रव की सतह को छोड़ करके गैस में बदल जाते हैं तो वो गैसेस स्टेट में हो जाते हैं तो ये वाष्पीकरण कहलाता है। ये ज़रूरी नहीं कि जैसे जल है 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही वो वाष्प में बदलेगा, नहीं। आप देखते हैं कि गर्मी के मौसम में भी आपके कपड़े सूखते हैं तो जाड़ा में भी सूखते हैं, बरसात में भी सूखते हैं, जबकि टेम्परेचर दोनों में ही कम रहता है। जाड़े में तो बहुत कम टेम्परेचर रहता है। बस क्या है कि कपड़े आपके देर में सूखते हैं, रेट ऑफ इवेपोरेशन आपका कम हो जाता है, वाष्पीकरण की दर ये कम हो जाती है, ये टेम्परेचर पर निर्भर करता है। तो वाष्पीकरण क्या है? क्वथनांक से कम किसी भी ताप पर खुले बर्तन में द्रव के वाष्प में परिवर्तन की प्रक्रिया को वाष्पीकरण कहते हैं। यह केवल द्रव की सतह पर होने वाली प्रक्रिया है, ये पूरे द्रव में नहीं होती है। आइए अगले पेज पे देखते हैं। वाष्पीकरण को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? वाष्पीकरण को कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं? नंबर एक, तापमान। अभी हमने कहा कि अगर ताप ज़्यादा है, टेम्परेचर ज़्यादा है, तो वाष्पीकरण की दर बढ़ जाती है। जैसे जाड़े में ताप कम होता है, गर्मी में ताप ज़्यादा होता है, तो गर्मी में हमारे कपड़े ये बहुत जल्दी सूख जाते हैं और जाड़े में हमारे कपड़े कई कई दिनों में सूखते हैं। तो वाष्प में बदलने की प्रक्रिया ये समय के सापेक्ष घट जाती है, ज़्यादा समय लगता है। तो तापमान, ताप बढ़ाने पर वाष्पीकरण की दर क्या होती है? बढ़ जाती है। ताप बढ़ाने पर वाष्पीकरण की दर बढ़ जाती है। दूसरा देखते हैं, द्रव की सतही क्षेत्रफल। द्रव की सतही क्षेत्रफल क्या है? द्रव के सतह का क्षेत्रफल अगर हम बढ़ा देते हैं तो वाष्पीकरण की दर बढ़ जाती है। जैसे हम कप में जब चाय पीते हैं, है ना, आप अभी कप में चाय पी रहे हैं तो आपका चाय जल्दी ठंडा नहीं होता है। अगर आपको बहुत जल्दी है तो जल्दी से ठंडा करने के लिए हम क्या करते हैं, इसको प्लेट में उड़ेल लेते हैं। तो प्लेट में उड़ेलने का मतलब क्या हुआ कि यहाँ एरिया, इसका सरफेस एरिया कम था, जो सतह था द्रव के सतह का क्षेत्रफल ये कम था, और द्रव के सतह का क्षेत्रफल अब हमने बढ़ा दिया, इतना बड़ा कर दिया। तो सतह का क्षेत्रफल बढ़ने पर क्या होता है, रेट ऑफ इवेपोरेशन बढ़ जाता है। तो द्रव के सतह का क्षेत्रफल बढ़ाने पर वाष्पीकरण दर ये बढ़ जाती है। आर्द्रता, आर्द्रता पर क्या प्रभाव पड़ता है? आर्द्रता क्या होता है? वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प कणों की मात्रा ही आर्द्रता है। तो जलवाष्प की मात्रा अगर पहले से ही बढ़ जाएगी, जल के कण वायुमंडल में अगर पहले से ही बढ़ जाएंगे तो वाष्पीकरण दर क्या हो जाएगी, घट जाएगी।
तो आर्द्रता बढ़ने पर वाष्पीकरण की दर बढ़, सॉरी, घट जाती है। आर्द्रता बढ़ने पर वाष्पीकरण की दर घट जाती है। इसीलिए बरसात में आपको बहुत पसीना होता है, गर्मी बहुत लगती है, लेकिन क्या है, जब मौसम आर्द्र होता है तो कपड़े आपके जल्दी नहीं सूखते हैं उस समय। और शुष्क अगर मौसम है, गर्मी में आपका पछुआ हवा चल रहा है, है ना, तो बहुत जल्दी आपका सूखता है। अगला पॉइंट हमका आ रहा, वायु की गति से ही है। वाष्पीकरण की जो दर होती है ये वायु की गति के बढ़ने के साथ बढ़ जाती है। वायु की गति अगर तेज है तो वाष्पीकरण की दर ये बढ़ जाती है। अगला टॉपिक है हमारा, वाष्पीकरण के कारण ठंडक कैसे होती है। जब वाष्पीकरण होता है तो ठंड का अनुभव कैसे होता है। जैसे आप पसीने से भीगे हुए हैं, आप पंखा चला लेते हैं तो आपको ठंड का अनुभव होता है। ये ऐसा क्यों महसूस होता है, ये ऐसा कैसे होता है? तो ये देखिए कि जो हमारे शरीर में पसीना हुआ है, जब पंखा चलता है तो ये जो द्रव रूप में पसीना है, सतह के अणु हमारे शरीर से ऊष्मा ग्रहण करके और वाष्प में बदल जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि इनका वाष्पीकरण होने लगता है। वाष्पीकरण होने के लिए जो गुप्त ऊष्मा की आवश्यकता होती है, ये आसपास से, जैसे हमारे शरीर से ही ले लेते हैं या आसपास के वायुमंडल से ले लेते हैं, तो इस तरह से वहाँ का ताप क्या हो जाता है, घट जाता है। तो वाष्पीकरण के कारण जो गुप्त ऊष्मा लिया जा रहा है वाष्प में बदलने के लिए, उसी ऊर्जा को ग्रहण करने के कारण आसपास का वातावरण क्या हो जाता है, ठंडा हो जाता है। इसको हम देखते हैं और कुछ उदाहरण से समझते भी हैं। यहाँ देख लेते हैं कि जब एक द्रव वाष्पित होता है तो वह आसपास से वाष्पीकरण के गुप्त ऊष्मा के बराबर ऊष्मा ये अवशोषित कर लेता है। अतः आसपास की ऊष्मीय ऊर्जा के ग्रहण करने के कारण वो ठंडा हो जाता है, शीतल हो जाता है। उदाहरण हम आपको बता रहे हैं, जैसे आप अपनी हथेली पर पेट्रोल या स्प्रिट या नेल पॉलिश, है ना, या ईथर की बूंदें अगर ये रखते हैं तो क्या होता है, हथेली पर ठंडक का अनुभव होता है। हथेली पर ठंडक का अनुभव क्यों होता है? क्योंकि ये जो पेट्रोल, स्प्रिट, आपके नेल पॉलिश या ईथर, ये हैं बहुत तेज़ी के साथ वेपोराइज्ड होते हैं, ये बहुत तेज़ी के साथ उड़ते हैं। और उड़ने के लिए इनको ऊष्मा कहाँ से मिली? ये हमारे हथेली से ऊष्मा को ग्रहण कर लेते हैं और उड़ जाते हैं। तो हथेली ने ऊष्मा दिया तो ऊष्मा देने के कारण क्या हुआ, उसका टेम्परेचर घट गया और वो ठंड का अनुभव करता है। तो इस तरह से वो ठंड का अनुभव करता है। गर्मी के दिनों में लोग छत या घर के सामने पानी छिड़क देते हैं। तो छत पर या घर के सामने पानी छिड़क देते हैं, आप लोग भी छिड़कते होंगे। तो छिड़कने से ठंड का अनुभव आप करते होंगे। क्यों? क्योंकि पानी छिड़कने से पानी वेपोराइज्ड हो जाता है और अगल-बगल से वेपोराइज्ड होने के लिए वो, अ, ऊष्मा एब्जॉर्ब कर लेता है। इसी ऊष्मा को जो ये गुप्त ऊष्मा के बराबर ऊष्मा लेता है, अवशोषित करता है, इसी के कारण हम ठंड का अनुभव करते हैं। गर्मियों में हमें सूती कपड़े पहनने चाहिए। गर्मियों में जब हम सूती कपड़े पहनेंगे तो पसीना को ये सोखे रहेगा और वाष्पन की प्रक्रिया के कारण हमारे शरीर से ऊष्मा लेकर के और ये पसीना ये वाष्पित होगा और हमें ठंड का अनुभव होगा। तो इस तरह से सूती कपड़ों को हमें गर्मियों में पहनना चाहिए, इससे हमें आराम मिलता है। लास्ट वाला है हमारा, गर्म तथा शुष्क दिनों में कूलर अधिक ठंडा करता है। तो जब गर्मी का दिन होगा तो कूलर से जो, अ, हवा गतिशील होकर के आ रहा है वो रेट ऑफ इवेपोरेशन ज़्यादा होगा पानी का, पानी बहुत तेज़ी के साथ वेपोराइज्ड होगा। तो पानी तेज़ी के साथ वेपोराइज्ड होने के कारण जो जल के अणु हैं उनसे ही ऊष्मा ये ग्रहण कर लेता है और टेम्परेचर घट जाता है। इस तरह से जो हवा हमको कूलर से मिल रही है उसका टेम्परेचर कम हो जाता है और हमको ठंड का ज़्यादा अनुभव होता है। लेकिन जब अगर आर्द्र मौसम है, जैसे बरसात का दिन है, उमस वाला दिन है, तो उमस वाले दिन में क्या होता है, रेट ऑफ इवेपोरेशन ये स्लो हो जाता है, कम हो जाता है, जिससे हम ठंड का अनुभव नहीं कर पाते हैं। अगला देखते हैं, बड़ी सतह क्षेत्रफल का प्रभाव, effect of large surface area. अभी हम लोगों ने इस पे थोड़ा सा चर्चा भी कर लिया है। जैसे कप की अपेक्षा प्लेट से हम गर्म चाय जल्द लेते हैं। अगर क्षेत्रफल ज़्यादा हो गया तो क्षेत्रफल ज़्यादा होने के कारण रेट ऑफ इवेपोरेशन बढ़ जाएगा। रेट ऑफ इवेपोरेशन, वाष्पीकरण दर बढ़ जाने के कारण जल्दी से ठंड का अनुभव होने लगता है। तो इसीलिए जब हम चाय को प्लेट में उड़ेल लेते हैं तो प्लेट में उड़ेलने के कारण चाय से वाष्पन की दर बढ़ जाती है और चाय जल्दी से ठंडी हो जाती है। गर्मी में घड़े का जल ठंडा होता है। घड़े में हम जानते हैं असंख्य सूक्ष्म छिद्र होते हैं। असंख्य सूक्ष्म छिद्र होने के कारण जल उन केश नलियों से सतह तक आ जाता है। तो जैसे घड़ा है तो सिर्फ घड़ा का सतह ही नहीं, ये पूरे घड़े में जहाँ हर जगह छिद्र रहता है और इन इस तरह से एरिया पूरा हमारा बढ़ गया पूरे एरिया में, और हर जगह से वेपोरेशन होगा, वाष्पीकरण होगा। तो क्षेत्रफल सतह बढ़ने के कारण गर्मियों में जो घड़ा में जल रखा हुआ है उसका वाष्पीकरण होता है और उसके कारण जल ठंडा हो जाता है। बर्फीले जल से भरे गिलास के बाहरी सतह पर जल की बूंदें नजर आती हैं। जैसे अगर एक आपने गिलास लिया है और इस गिलास में आपने कुछ बर्फ़ के टुकड़े डाल दिए हैं, चाहे बहुत ठंडा जीरो डिग्री सेंटीग्रेड का आपने जल डाल दिया है, तो इस गिलास का सतह भी आपका ठंडा हो जाएगा और जो वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा है, वायुमंडल में जो जलवाष्प की मात्रा है, ये जो गिलास के संपर्क में आएगा ये उसको ठंडा कर देगा, मतलब कंडेंसेशन इसका हो जाएगा और ये जलवाष्प इस गिलास के चारों ओर नन्ही नन्ही बूंदों के रूप में आपको दिखाई देती हैं। तो इस तरह से बर्फीले जल से भरे गिलास की बाहर की सतह की जो जल की बूंदें होती हैं वो दिखाई देने लगती हैं। तो इस तरह से आपका ये चैप्टर ख़त्म होता है। तो इस पार्ट को आप पूरा लिख लीजिए, इसका नोट्स बना लीजिए और इसको तैयार कर लीजिए। अगले भाग में हम आपसे कुछ क्वेश्चन आपको देंगे, कुछ क्वेश्चन के आंसर आपको देंगे, बहुविकल्पीय एक नंबर के प्रश्न, और उनका अगले पार्ट में हम आपको देंगे। तब तक के लिए आप इसको तैयार करिए। धन्यवाद।